राहुल गांधी ने लद्दाख जाकर दिया बड़ा बयान, बोले कि चीन ने लद्दाख में छीलनी जमीन अब राहुल गांधी के बयान पर सिंध्या का भी आ गया तगड़ा जवा भारत माता की धर्ती को चीन को दे दिया, अपने गिरेबान में जाके देश के पूर प्रधार मंतरी राजीव गांधी की आज जनती है, कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी ने अपने पिता को पैंगोंग जील के तटपा स्रधांजली अर्पित की और श्रद्धांजली अर्पित करने के बाद उन्होंने चीन के जरिये मोधी सरकार पर निचाना साथ दिया उन्होंने कहा कि चिंता की बात है कि चीन ने लद्दाख के लोगों की जमीन छिलनी यहां के लोगों ने बताया कि चीन की सेना हमारे इलाके में घुसाई और उनकी चरागा जमीन छिल लेकिन पियम मोदी तो कहते हैं कि एक इंच भी जमीन नहीं छिनी गई आपको बता देंगे इन्होंने अंग्रेजी में सवाल पूछा था कि हम यहां क्यों आए भारत जोड़ोई आत्रा के समय हमें लदाक जाना था मगर लोजिस्टिकल कारणों से हम नहीं आ पाए तो मैंने सोचा कि लदाक का थोड़ा डीटेल में टूर करूँ इसलिए हम पापा ने बहुत साल पहले पापा यहां आये थे और उन्होंने मुझे कहा था कि पैंगॉंग लेक उनके लिए दुनिया की सबसे सुन्दर जगा है तो मैं आना चाहता था तो मैंने सोचा कि उनके जनम दिन पर यहां अगर आजाओं तो अच्छा होगा इसलिए मैंने इसमें यहां आया जाया अगर बाइक से जाते हैं तो लोगों से ज़्यादा असानी से बाचीत हो जाती है राहुल कांधी के इस बयान पर केंद्रे मंत्री और भाजबा सांसत जोतिरा दित्ते सिंध्या की और से बड़ी प्रतिकरिया गई है सिंध्या ने कॉंग्रेस पर निशाना साथ ते हुए कह दिया कि हिंदी चीनी भाई भाई का नारा लगाने वाली और 45,000 वर किलोमीटर जमीन चीन को देने वाली कॉंग्रेस को पहले अपने अंदर जाकना चाहिए जिस कॉंग्रेस पार्टी ने हिंदी चीन भाई-भाई का माला जबके 45,000 स्क्वेर किलोमीटर भारत माता की धर्ती को चीन को दे दिया अपने गिरेबान में जाके राहुल गांदी के इस बयान पर बाल पलटवार शुरू हो चुका है लेकिन ये कहां जा सकता है कि राहुल गांदी के बयान पर सिंध्या ने बड़ा जवाब जरूर दे दिया तो आप इस वीडियो को शेर कीजिए और जुड़े रहे हेडलाइन सिंध्या के साथ